आपने उत्तर प्रदेश में जो इंडिया गठबंधन की जो जीत हुई है उस उसका पूरा क्रेडिट जो है वो अखिलेश यादव के पीडीए को दिया है। तो जो बिहार की राजनीतिक और सामाजिक परिस्थिति है वो उत्तर प्रदेश से बहुत अलग नहीं है। पिछड़ा दलित और अल्पसंख्यक फैक्टर वहाँ भी काम करते हैं। वहाँ बीजेपी 40 में से एनडीए 40 में से 30 सीटें निकाल लेती है। चूँकि 2019 में कांग्रेस और आरजेडी का परफॉर्मेंस बिल्कुल ही ख़राब था, इसलिए उनकी कुछ सीटें तीन और चार सीटें बढ़ी है। तो अगर पीडीए वाला फैक्टर इस चुनाव में इतना ही चला जैसा कि उत्तर प्रदेश में चला, तो वो बिहार में इतना क्यों नहीं चला और बिहार में बीजेपी और एनडीए कैसे सर्वाइव कर गए इतनी बड़ी जीत के साथ?
आ, ये बात कहना कि दोनों, मतलब मुझे लग रहा है कि जब UP में पॉलिटिकल सिनेरियो ऐसा था कि सपा और बसपा राज कर रही थी, उस समय वहाँ नीतीश और लालू जी आपस का राज था। UP में सरकार पाँच साल पे बदल जाया करती थी या उससे पहले भी। बिहार में पंद्रह पंद्रह साल एक एक एरा चला है। पंद्रह साल पता चला लालू जी का राज है, फिर नीतीश जी आए। वो एक थोड़ा सा अलगाव है। दोनों राज्य इस मामले में एक हैं क्योंकि दोनों मंडल आंदोलन के समय केंद्र में रहे हैं। दोनों जगह समाजवादी पृष्ठभूमि के या अंबेडकरवादी कह लें, ये विचार बहुत आंदोलित रहा है। इस तरह से दोनों बराबर हैं, लेकिन पॉलिटिक्स दोनों की कभी एक जैसी नहीं रही। वो उनका पॉलिटिकल बिहेवियर थोड़ा सा अलग रहा है। 2017 के पहले तक UP में भी बीजेपी कहीं नहीं थी, एक बार सपा थी, एक बार बसपा थी, या बीच बीच में और चीजें आती थी। कभी कभार राजनाथ सिंह और कल्याण सिंह बनते रहे। तो वो बिहार की स्थिति ऐसी थी कि बीजेपी वहां आज तक फल फूल नहीं पाई थी। अब वो नीतीश कुमार को कमजोर करके ले आ रहे हैं। इस बार के चुनाव में हुआ क्या, इस बार के चुनाव में UP में क्या देखा कि बसपा कहीं से शुरू के एक दो फेज में जब तक आकाश आनंद थे तब तक लग रहा था कि बहुत तेजी से लड़ रहे हैं। उसके बाद ऐसा लगा कि बसपा कहीं लड़ाई में नहीं है, बीजेपी सरकार में है। सीधे लड़ाई में एक ही विकल्प बचा था और वो अखिलेश यादव थे। और अखिलेश यादव के होने का मतलब ये नहीं था कि वो केवल पीडीए के भाषण दे रहे थे, उन्होंने टिकट वितरण ऐसा किया, उन्होंने उन सारे तबकों को नुमाइंदगी दी जिनको एक समय में बीजेपी बरगला करके अपने पास ले गई थी कि सपा में तुम्हें कुछ नहीं मिला, बसपा में तुम्हें कुछ नहीं मिला, तुम आओ हम तुम्हें देंगे। और उन्हें दिया उनहत्तर हजार शिक्षक भर्ती घोटाला, उन्हें दिया ऐसी ऐसी चीजें जिसको वो भूल भी नहीं पा रहे हैं। मतलब एक समय में UP में एक प्रसिद्ध था, एक स्टूल मंत्री हो गए थे जो मुख्यमंत्री बनने गए थे। ये सब UP की जनता समझ रही थी। तो जब कोई लड़ता हुआ नजर आया तो UP की जनता उनके साथ हो गई बियॉन्ड द कास्ट लाइन. मैं बार बार कह रहा हूं, सत्रह टिकट दलितों को दिया है, दो सीटें ऐसी हैं, मथुरा, ये मेरठ और अयोध्या, सामान्य सीट पर दलित को प्रत्याशी बनाया।
ओबीसी की उन जातियों को टिकट दिया जिन जातियों को माना जा रहा था कि वो तो बीजेपी को वोट दे रही हैं, उन सबने वोट सपा को दिया। तो इसलिए लीडरशिप को इसकी क्रेडिट मिलती है। बिहार की जहां तक बात है, आज भी बिहार में सबसे ज्यादा वोट शेयर अगर किसी को मिला है तो आरजेडी को मिला है। आरजेडी को लगभग 22% के ऊपर वोट मिला है। अलायंस में वो बहुत बेहतर किए, बहुत सीटें उनकी बहुत कम मार्जिन पर चली गई। वहां की लड़ाई में थोड़ी कोर कसर रह गई होगी क्योंकि वहां नीतीश जी बहुत सक्रिय रहे, तो वहां की लड़ाई में कई पोल बचे हैं। UP में तो अकेले अखिलेश बचे थे। तो इसलिए मुझे लगता है कि ये कुछ कुछ बातें हैं। फिर भी मैं मानता हूं कि बिहार में भी लड़ाई बहुत मजबूत है और अगर कुल निकाला जाए उनका समीकरण तो बहुत थोड़े से मार्जिन से वो बहुत ज़्यादा सीटें हारे हुए हैं।
तो मैं यही पूछ रहा था कि तेजस्वी यादव भी पीडीए की ही राजनीति कर रहे हैं और आप जिस सीट पर बैठे हैं उसी सीट पर कुछ दिन पहले एक विश्लेषक आए थे और उन्होंने कहा था कि अखिलेश यादव, तब नतीजे नहीं आए थे, एग्जिट पोल भी नहीं आया था, उन्होंने कहा था कि अखिलेश यादव बहुत इत्मीनान से चुनाव लड़, लड़ रहे हैं और तेजस्वी बहुत मेहनत कर रहे हैं और उन्होंने कुछ दो महीने में करीब दो सौ इक्यावन रैलियां की, फिर भी उस हिसाब से रिजल्ट तेजस्वी को नहीं मिला और अखिलेश यादव को मिल गया। तो मेरा सवाल यह है कि अखिलेश यादव और तेजस्वी यादव में उम्र और अनुभव के अलावा उनकी जो राजनीति का जो पैटर्न है उसमें कहीं कुछ लगता है कि कोई कमी है, कुछ डिफरेंस है जिसको तेजस्वी क्रैक नहीं कर पाए, अखिलेश यादव ने कर लिया?
अब मतलब हाँ बिल्कुल ठीक बात है।
कांग्रेस तो दोनों के साथ थी।
देखिए, है ये राजनीति। 22 में जब अखिलेश यादव सरकार नहीं बना पाए तो बहुत सारे लोग बहुत कुछ कहने लगे। आ, आ, उगते हुए सूरज को सलाम करने की रवायत इस देश में बहुत ज़्यादा है। जब कामयाब हो जाते हैं तो उनमें बहुत सारी चीज़ें हैं, नाकामयाब होने पे बहुत दिक्कतें आती हैं। तेजस्वी वही तेजस्वी हैं जिसने 2020 में अकेले सबसे बड़ी पार्टी बनाई भी थी। लोकसभा के चुनाव में जितनी उम्मीद थी उतनी नहीं आ पाई, इसकी कई वजहें हो सकती हैं, लेकिन मुझे लग रहा है दोनों की तुलना की बजाय दोनों अपनी अपनी जगह पर मेहनत कर रहे थे। तेजस्वी यादव की मेहनत दिख रही थी, अखिलेश यादव की मेहनत लोगों को नहीं दिख रही होगी। फिर भी मैं कह रहा हूं अखिलेश यादव की मेहनत हमने बहुत करीब से देखा है और उस मेहनत में और रणनीति में अखिलेश कामयाब हो गए और तेजस्वी भी कामयाब हुए हैं। मैं उनको हारा हुआ नहीं मानूंगा, बस सीटें कमाई हैं। अभी भी मैं कह रहा हूं कि पूरे उत्तर भारत की राजनीति को इन नेताओं ने नब्बे के दशक की मंदिर वाली राजनीति और कई तरह की जो धर्म केंद्रित राजनीति थी उससे हटा करके सामाजिक न्याय की राजनीति, समाजवाद और अंबेडकरवाद की राजनीति तक पहुंचा दिया है। और मुझे लग रहा है इसमें तेजस्वी, अखिलेश और राहुल गांधी, इन तीनों को इसका क्रेडिट देना चाहिए। और इस जगह पर मैं इन तीनों को जीता हुआ मान रहा हूं कि उन्होंने पॉलिटिक्स के नैरेटिव को चेंज कर दिया है। ये मेरा आकलन है। बाकी चुनाव परिणाम है, इस चुनाव में थोड़े कम है, अगली बार में बदल जाएंगे।
एक जिक्र जो आपने चंद्रबाबू नायडू और उनकी मुस्लिम पॉलिटिक्स को किया, जिसमें उन्होंने मुस्लिम आरक्षण का वादा किया, और ये बात सही है कि तेलंगाना आंध्र प्रदेश में इसकी पहल हुई थी, लेकिन वो सुप्रीम कोर्ट से एग्जीक्यूट नहीं हो पाया, और इस बार भी चंद्रबाबू नायडू ने चुनाव में इसका काफ़ी प्रचार किया। लेकिन जब उन्होंने बीजेपी के साथ अलायंस में जब वो एनडीए में आए और जो कॉमन मैनिफेस्टो वहाँ आंध्र प्रदेश के लिए एनडीए का निकला, उसमें ये सारे मुद्दे छेड़े नहीं गए थे। मेरा सवाल ये नहीं है कि चंद्रबाबू नायडू देंगे और बीजेपी आपत्ति करेगी ये नहीं करेगी, लेकिन मुस्लिम आरक्षण पर समाजवादी पार्टी की कोई लाइन है क्या?
आ, मुझे लग रहा है कि मंडल कमीशन ने सैंतीस सौ तिरालीस जातियों को चिन्हित किया। वो एक ऐसा कमीशन था जिसने आ, मतलब साइंटिफिक अप्रोच के साथ बहुत फिगर आउट करके, सर्वे करके एक बहुत मुकम्मल दस्तावेज तैयार किया। लोग उसके विरोध में कोर्ट गए और कोर्ट जाने के बाद भी इंदिरा साहनी जजमेंट आया जो नौ जजेस का बेंच का था, और वो मंडल कमीशन को वैलिड करता है कि नहीं ये सही है, और उसके बेस पर रिजर्वेशन मिला। उन सैंतीस सौ तिरालीस जातियों में जितने भी तबके के लोग हैं, वो उसमें मुस्लिम भी हैं, उन सारे लोगों को रिजर्वेशन मिलता है। समाजवादी पार्टी या कोई भी पॉलिटिकल पार्टी जो संविधान को मानती है, वो मंडल कमीशन को मानती है, वो उसके मुताबिक जिसको जिसका हक है उसे मिलना चाहिए। हम ये बात कहते हैं। हम ये नहीं सवाल पूछते कि गुजरात में वर्तमान प्रधानमंत्री जब गुजरात में मुख्यमंत्री थे तो कितनी मुस्लिम जातियों को वहां पर रिजर्वेशन देने के लिए खुद सत्रह जातियां हैं जिन्हें नरेंद्र मोदी जी ने रिजर्वेशन दिया है, गुजरात में दिया है। अब उस समय की पॉलिटिक्स के लिए उनको मुद्दा नहीं मिल रहा था तो वो मुद्दा चुप था। मुझे लग रहा है कि समाजवादी पार्टी हो या कोई भी संविधान को मानने वाली पार्टी है, वो वो विचारधारा में सबको सबका हक मिले इसकी बात करती है और संविधान और मंडल कमीशन को मानती है। उसके मुताबिक जिसको जो हिस्सा चाहिए उसको उतना मिलना चाहिए।
भविष्य में कभी मुस्लिम आरक्षण के साथ चंद्रबाबू नायडू को इंडिया गठबंधन में लाने की बात हुई, तब क्या पार्टी का स्टैंड होगा?
मुझे लग रहा है कि टॉप लीडर ये सब समझेंगे। मैं तो वो जो बात होगी वहाँ होगी। मुझे लगता है फिर भी संविधान और मंडल कमीशन को ख्याल में रखकर ही कोई डिसीजन लिया जाएगा।